ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2023 में पूछा गया है और क्लास टेंथ का, और चैप्टर कौन सा है, पॉलिनोमियल के। इससे पहले पहले चैप्टर का वीडियो बन चुका है जो रियल नंबर है, उसके 2023 में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे, अगर आपने उन क्वेश्चन को नहीं देखा है तो पहले वन बाय वन सारे क्वेश्चन को देखिए और फिर चैप्टर टू के वीडियो तो बनी रहे हैं और चैप्टर थ्री के भी मिलेंगे, चैप्टर फोर के मिलेंगे, सारे चैप्टर के मिलेंगे। तो चलिए आज अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Hello everyone, welcome to Challenger Classes. और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये क्वेश्चन केस बेस है और केस बेस्ड क्वेश्चन अगर आप नहीं कर पाए तो आपके चार नंबर चले जाएंगे। तो केस बेस्ड क्वेश्चन चार नंबर के होते हैं और चार नंबर करने के लिए तो चलिए ऐसे हर एक चैप्टर के जो भी केस बेस्ड पूछे जाएंगे उसके क्वेश्चन हम बिल्कुल करेंगे और बहुत ही आसान लैंग्वेज में करेंगे। तो चलिए इस क्वेश्चन को समझिए और पढ़िए। हम देखते हैं कि क्वेश्चन में है क्या। इसमें बोला गया in a pool at an aquarium a dolphin jumps out of the water travelling at 20 centimetre per second. ये बोले वाटर में जो ट्रेवलिंग कर रही है वो 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड के हिसाब से आगे बढ़ रही है, ठीक है। ये बोल रहे हैं कि अगर उसका height above water level after T second, मतलब टी सेकेंड में उसका हाइट पहुंच जाता है कहां पर, वो 20 t minus sixteen t square में पहुंच जाता है। तो आगे क्या होता है अगला हम देखते हैं। हम्म, तो आगे बोल रहे हैं कि इस पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं वो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं और बहुत आसान भी है। अगर साथ में हम क्वेश्चन को एक एक वन बाय वन स्टेप पे समझेंगे, आप बिल्कुल फोकस रहिए और कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, ठीक है। चलिए इसमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ, find the zeros of polynomial PT. एक पीटी पॉलिनोमियल दे दिया गया है। कौन सा पॉलिनोमियल है, पीटी पॉलिनोमियल है। इसका क्या दिया हुआ, twenty t, twenty t minus sixteen t square, sixteen t square, ठीक है, ये दिया गया। और इसका हमें क्या फाइंड करना है, जीरोस फाइंड करना है। अगर जीरोस फाइंड करना है तो इसको इक्वल टू करिए जीरो के, किसके इक्वल करेंगे, जीरो के इक्वल कर देंगे। ये हो गया जीरो के इक्वल। अगर ये जीरो के इक्वल हो गया तो अब हमें क्या करना है, इसमें से जो कॉमन हो रहा है उसको कॉमन कर लीजिए। तो फोर यहां से कॉमन हो रहा है, फोर और टी कॉमन हो रहा है, तो यहां बचेगा फाइव और यहां बचेगा कितना आपका फोर टी। क्या बचेगा, four t equal to zero. अब देखो एक बार आपको दो बन गए, ये फोर टी इक्वल टू एक बार जीरो कर लीजिए तो यहां से आ जाएगा क्या, टी इक्वल टू जीरो आ गया। दूसरा क्या करोगे, five minus four t equal to zero कर लिए तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन में फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टी की वैल्यू फाइव अपॉन में फोर हो जाएगा आपका। तो ये दो जीरोज मिल गए आपको, ये दो जीरोज पहले क्वेश्चन में पूछे गए, तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, टी इक्वल टू जीरो और t equal to five by four. तो हमें पता चल गया टी इक्वल टू जीरो रहा होगा तो पूरा पूरा ये जीरो रहे होंगे, कहीं तक आगे इसका हाइट ऊपर या जो इक्वेशन में दिया हुआ हाइट का इक्वेशन है तो ये हाइट इसकी बड़ी नहीं होगी। जैसे t equal to five by four हुए होंगे, इसका हाइट कितना गया वो हम देखेंगे आगे अगर क्वेश्चन में पूछा गया है। तो चलिए पहला क्वेश्चन तो क्लियर हो गया। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से समझना आपको। तो <clears throat> इस क्वेश्चन को मैं इधर कर देता हूं, इसको जो हमने सॉल्व करें पहले वाले को। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन क्या दिया गया है, which of the following types of graph represent PT. क्या बात है। तो अब अगर पीटी को देखा जाए, जो पीटी दिया गया है आपका वो एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। कैसा पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जो होता है आपका किस फॉर्म में होता है, वो a x square plus b x plus c की तरह का होता है, जिसको हमने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोलते हैं। और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के बहुत ध्यान समझना, दो ग्राफ बनते, एक अपवर्ड की तरफ इसका ऐसे बनता है, ऊपर मुंह खुलता है, एक नीचे की तरफ खुलता है, ऐसे होता है। तो ये कब होता है, कैसे होता है, उसके बारे में हम समझते हैं। तो सबसे पहले क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, तो जिसमें आपको ध्यान रखना है, बहुत ध्यान रखना है कि अब इसमें हम क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कब तक बना रहेगा, वो तीन कंडीशन को हम समझते हैं। अगर आपने a इक्वल टू जीरो कर दिया तब आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि उसका कोएफिशिएंट a है, ये जीरो जीरो होते ही पूरा जीरो हो जाएगा और डिग्री टू नहीं रहेगा तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं बनेगा। फिर दूसरा आते हैं कि अगर a not equal to zero है तो b को भी जीरो कर सकते हैं, b इक्वल टू जीरो और c इक्वल टू भी जीरो कर सकते हैं, तो a भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनेगा। चलिए अब आते हैं कि जब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल तो बन गया आपका, ये दो कंडीशन होते हैं जिसमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल एग्जिस्ट करेगा। तो एक कंडीशन तो पहले समय मिल गया कि ए को हम कभी जीरो नहीं कर सकते, तो बचा क्या, ये क्या हो सकता है, ए पे ही सारा डिपेंड करता है कि ग्राफ ऊपर बनेगा या नीचे बनेगा। ए पे ही सारा डिपेंड करता है कि ग्राफ ऊपर बनेगा या नीचे बनेगा। तो ए की वैल्यू जीरो तो हो नहीं सकता, ये तो मैंने बताया जीरो होती क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल नहीं बनेगा। ए की वैल्यू जीरो से बड़ा हो सकता है या ए की वैल्यू जीरो से छोटा हो सकता है। ध्यान समझना, यहां दो केस बन गए। एक केस जो बना आपका, ए की वैल्यू क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा, ए की वैल्यू या तो जीरो से छोटा होगा, ये बन गया। तो अगर जीरो से बड़ा होगा, बहुत ध्यान समझना, अगर जीरो से बड़ा होगा ए की वैल्यू तो हमेशा वो ऊपर की तरफ अपवर्ड ग्राफ बनाएगा, मतलब ऊपर की तरफ उसका जो ओपन होगा ऐसी तरफ, इस तरह ओपन होगा। और जो ए की वैल्यू अगर जीरो से छोटा हुआ वो हमेशा नीचे की तरफ ग्राफ बनेगा, मतलब इस तरह का ग्राफ बनाएगा आपका। तो ये तो समझ में आ गया आपको। तो अब देखो यहां पर आपको अगर जो हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिया गया था वो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल था क्या, जो पीटी की वैल्यू दिया गया था वो दिया गया था twenty t minus sixteen t square था। अब अगर ए देखा जाए तो ए होता है हमेशा एक्स स्क्वायर, स्क्वायर वाले का कोएफिशिएंट होता है। तो यहां पर स्क्वायर क्या है, टी स्क्वायर, टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट है क्या, टी का स्क्वायर, टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट अगर मैं बोलूं ए की वैल्यू है माइनस सिक्सटीन, तो इससे आपको पता चल गया जो ग्राफ बनने वाला है, जो ग्राफ बनने वाला है वो क्या बन के आने वाला है, वो ग्राफ जो बन के आएगा वो नीचे की तरफ बनाएगा। मतलब यहां पर ये वाला तो ग्राफ तो बिल्कुल नहीं हो सकता, अब हमने इसको एलिमिनेट कर दिया एक ऑप्शन। तो दूसरा आपका क्या ये ग्राफ पॉसिबल है, ये वाले पॉसिबल है क्या, ये वाला पॉसिबल है आपका। अब एक चीज और समझना कि जो इसके जीरोज होते हैं वो हमेशा एक्स एक्सिस को कट करते हैं। किस पे कट करते हैं, जैसे आपने इसके दो जीरोज, एक अल्फा है एक बीटा है, ठीक है, दो बीटा है, तो आपका जो ग्राफ बन रहा है तो ऐसे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बनाएंगे तो यहां पर बनेगा एक अल्फा एक बीटा, या इसको हम बनाएंगे ऐसे ग्राफ बनाएंगे तो ये जो एक्स एक्सिस को कट करे एक अल्फा नाम देंगे, एक को क्या नाम देंगे, बीटा नाम देंगे हमारे पास, ठीक है। तो ऐसे आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जो बना उसमें आपका अल्फा बीटा जो जीरोज यहां पर आना चाहिए। अब ध्यान से देखने की कोशिश करें, हमें जो जीरोज मिला, अल्फा की वैल्यू मिला वो t इक्वल टू जीरो मिला और बीटा की वैल्यू किसके बराबर मिला है, t equal to five by four. अब देखो जो नीचे की तरफ ग्राफ बना रहा होगा उसमें दो जीरो जो एक्स एक्सिस पे दो जगह कट कर रहा होगा, यहां पर आपका टी की वैल्यू क्या है, जीरो है, और यहां पर टी की वैल्यू कितना है, फाइव बाई फोर है। तो ये वाला तो पॉसिबल, इसका नीचे भी ग्राफ बन रहा है, नीचे क्यों बन रहा है, क्योंकि ए की वैल्यू नेगेटिव है और दूसरा इसका जो जीरोज की वैल्यू एक्स एक्सिस पे आना चाहिए तो ये एक्स एक्सिस पे आ गया, तो ये आपका बना क्या, ये वाला ग्राफ अभी तो सही है। देखते हैं हम आगे वाला, अगला वाला ऑप्शन देखते हैं। तो देखो इसका यहां पर तो हो नहीं सकता, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे मैंने बोला कट करता तो यहां पर और यहां वाले जो होते हैं इसके जीरो जो होते हैं, इसका जीरो तो फाइव बाई फोर है, लेकिन इसके अकॉर्डिंग हमारा एक्स एक्सिस पे नहीं कट करा है, तो इसलिए ये वाला गलत हो जाएगा। फिर आते हैं अगला वाला बात करते हैं, ये वाला एक्स एक्सिस पे तो है फाइव बाई फोर, लेकिन क्या जीरो है, हमारा एक जीरो भी जीरो है, तो ये वाला भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। इसलिए हमने क्या बोलेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन आपका ए वाला सही हो जाएगा। किसके लिए, ग्राफ पूछा जाए, ग्राफ को बनाने के लिए देखो मैंने बहुत लंबा चौड़ा समझाया। तो चलिए अभी यही क्या क्वेश्चन खत्म हो गया नहीं, अब एक दो नंबर आपने सॉल्व कर लिए, दो नंबर सॉल्व करने के बाद दो नंबर और बचे। तो चलिए अगला हमने देखते हैं कि क्या दो नंबर के और क्वेश्चन, तो इसको फटाफट नोट करिए और आते हैं हम अगले। इसी में सारा मिक्स कर दिए, लेकिन आप समझोगे वन बाय वन कैसे समझाया, वो बिल्कुल आसान और बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझाया, ठीक है।
और अगर अच्छे से समझ में आ रहा है तो एक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, एक कमेंट करना नहीं भूलना है, कमेंट फटाफट करो कि हाँ बिल्कुल मुझे क्लियर है सर, आपको बिल्कुल जो भी समझाए वो समझ में आ गया। तो आगे आते हैं, अगला देखते हैं हमने कि जो क्वेश्चन में क्या दिया गया है। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है ये दिया गया है what would be the value of h at t equal to three by two. ये बोल रहे हैं कि हाइट उसका क्या होगा जब टाइम हमारा थ्री बाई टू होगा। तो सबसे पहले अभी आपने इक्वेशन देखा है, जो इक्वेशन देखा था वो इक्वेशन था क्या, वो इक्वेशन था twenty t minus sixteen t square, twenty t minus sixteen t square था। तो जो पीटी की वैल्यू आया था वो पीटी की वैल्यू क्या आया था, ये पीटी की वैल्यू आया था जो वो twenty t minus sixteen t square, ठीक है। और यहां पर आप टाइम किस पे पूछ रहे हैं, थ्री बाई टू पे पूछ रहे हैं। तो टाइम थ्री बाई टू पे पूछेंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ थ्री बाई टू पुट करिए माइनस सिक्सटीन, और यहाँ पर भी आप क्या पुट करेंगे, थ्री बाई टू का होल स्क्वायर करेंगे। तो पता करिए कि ये हाइट क्या आना, यही तो हाइट बताता है, इसी को हमारा पहले स्टार्टिंग में दिया गया, वो हाइट में दिया गया, ठीक है। तो अब क्या हो गया कि जो ये ट्वेंटी से अगर इसको हमने करेंगे तो टेन आ जाएगा, ठीक है। तो ten multiply three minus sixteen multiply ये हो जाएगा नाइन अपॉन में फोर हो जाएगा, फोर से कैंसिल करिए कितना बचेगा फोर, तो ये आ जाएगा ये थर्टी माइनस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स। अब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस सिक्स, माइनस सिक्स इसका आया आंसर क्या है, ये आ रहा है माइनस सिक्स। माइनस सिक्स का मतलब ये होगा हाइट तो डिस्टेंस नेगेटिव होता नहीं, तो नीचे की तरफ पानी के जो ग्राउंड लेवल से नीचे की तरफ गया होगा वो सिक्स जितना भी होगा आपका। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसको फटाफट नोट करिए। और अगला क्या दिया गया, अगला क्वेश्चन बोला how much distance, इन दोनों में से कोई एक ही करना जिसको दो नंबर का दिया गया आपका, ठीक है। तो अब how much distance has the dolphin covered before hitting the water level again. आप पहले पढ़े थे आपने, देखो पहले अगर क्वेश्चन पे आते हैं, हमने जो बात करते हैं, ये पहले क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि डॉल्फिन जो ट्रेवलिंग कर रहा है वो twenty, twenty, twenty centimetre per second के स्पीड से कर रहा है। मतलब हमारा क्या बोला गया है कि अगर देखा जाए तो स्पीड की वैल्यू कितना दिया हुआ, ट्वेंटी सेंटीमीटर पर सेकेंड दिया हुआ, ठीक है, ये मिल गया। और दूसरा हमें पता चल गया है कि जो टाइम, हम्म, तो ये बोले कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा अगर वो क्या करे डॉल्फिन, देखिए ध्यान से, अब ये डॉल्फिन जो बन रहा है ना, ये डॉल्फिन ऐसे जा रहा है यहां से यहां तक ऐसे, ये जो पानी को हिट करने से पहले पहले वो कितना डिस्टेंस कवर कर लेगा। तो यहां से हिट करने से यहां तक, यहां से यहां तक का ये जीरो से स्टार्ट हुआ था, आपको जीरो आया था, क्या आया था, मैंने एक ग्राफ बनाते हुए दिखाया था अभी कि ये ऐसे ग्राफ बन रहा है, तो यहां से तो जीरो हुआ, यहां तो जीरो हुआ, यहां जीरो हुआ, और यहां पर कितना टाइम ले लिया होगा उसने, लिया है फाइव बाई फोर टाइम ले लिया। कितना लिया, फाइव बाई फोर टाइम ले लिया, ठीक है। तो फाइव बाई फोर टाइम लिया जो उसने, तो ये फाइव बाई फोर टाइम में वो 20 सेकंड से चलते हुए कितना डिस्टेंस कवर कर लिया वही बताना उसे, फिर हिट करने से पहले पहले बताइए कितना डिस्टेंस कवर करा। तो चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन जो हमारा दिया गया था, अब हमें पता चल गया जो उसका स्पीड है, स्पीड कितना है वो 20 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड है, और उसे यहां से यहां तक जाने में, यहां से यहां तक जाने में कितना टाइम लग रहा है, ये t इक्वल टू जीरो से स्टार्ट हुआ और यहां t तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा। आपका इक्वेशन दिया गया था, वो जो दिया हुआ twenty t minus sixteen t square दिया है, यहां से फोर कॉमन कर लेंगे फोर टी, तो क्या बचेगा, ये फाइव माइनस फोर टी बचेगा। इसको ये तो t इक्वल टू जीरो दे देगा ये वाला, इसको जब सॉल्व करोगे आप तो ये आ जाएगा कितना, ये आएगा माइनस, ये आ जाएगा फाइव बाई फोर, टी की वैल्यू कितना आ जाएगा फाइव बाई फोर आ जाएगा। टी इक्वल टू, एक मिनट, टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, टी इक्वल टू आ जाएगा फाइव बाई फोर। तो मतलब ये देखो मैंने यही बोला फाइव बाई फोर तक टाइम, अब हमें मिल गया स्पीड मिल गया, टाइम मिल गया, तो डिस्टेंस निकालना है। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस होता क्या है, बताओ बताओ जल्दी बताओ। दो अगर आपको फॉर्मूला आपने पढ़ा है, पहली बार नहीं पढ़ा आपने फॉर्मूला बहुत बार, अगर नहीं पता है फिर भी स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। हमें डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस निकालना है तो स्पीड और टाइम का मल्टीप्लाई कर दीजिए। स्पीड हो गया ट्वेंटी और टाइम कितना लिया उन्होंने फाइव पॉइंट में फोर, यहां से इसको कैंसिल करोगे फाइव, तो इनका आ जाएगा कितना ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, जो उन्होंने डिस्टेंस कवर करे होंगे ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर कवर करे होंगे। तो <clears throat> ये क्वेश्चन चार नंबर का था और बहुत ही बहुत ही आसान तरीके से मैंने बहुत ही धीरे धीरे समझाया कि कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए। अगर आपको अच्छे से समझ में आया तो वीडियो को एक लाइक और एक कमेंट जरूर करिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही। अगले, अगले जो वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ हम मिलते हैं। धन्यवाद।